अब धातु मुद्रा के बाद अगर हम बात करें पत्र मुद्रा की, तो पत्र मुद्रा पर हम एक नजर डालें कई बिंदुओं के आधार पर, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि विशेष प्रकार के कागज में छपे हुए नोट होते हैं। वास्तव में वही मुद्राएं हैं जो आजकल आप देख रहे हैं। दूसरी बात ये कि केंद्रीय रिजर्व बैंक के द्वारा ये पत्र मुद्राएं निर्गमित की जाती हैं। साथ ही सरकार की गारंटी होती है, सरकार के द्वारा सार्वजनिक ये जो मुद्राएं हैं इनके इन पर गारंटी होती है और असीमित विधिग्राह्यता होती है। इनके बारे में कोई सीमा नहीं है कि किस सीमा तक व्यक्ति इनको ग्राह्य करे, किस सीमा तक ग्राह्यता के लिए बाध्य हो। असीमित रूप से यानी इस मुद्रा को अस्वीकार कर देना एक दंडनीय अपराध माना जाता है। तो आइए धातु मुद्रा और पत्र मुद्रा में क्या अंतर है उस पर एक नजर डालें।
धातु मुद्रा तथा पत्र मुद्रा में अंतर। धातु मुद्रा भारी होती है, अधिक स्थान घेरती है तथा इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना कठिन एवं व्ययपूर्ण होता है, जबकि पत्र मुद्रा हल्की होती है, कम स्थान घेरती है तथा एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना अधिक सुविधाजनक होता है। धातु मुद्रा प्रायः सरकार द्वारा निर्गमित की जाती है, जबकि पत्र मुद्रा प्रायः देश की केंद्रीय बैंक द्वारा निर्गमित की जाती है। धातु मुद्रा अत्यंत महँगी होती है, जबकि पत्र मुद्रा अत्यंत सस्ती होती है। धातु मुद्रा बेलोचदार होती है, जबकि पत्र मुद्रा लोचदार होती है। धातु मुद्रा को संसार में कहीं पर भी स्वीकार किया जा सकता है, जबकि पत्र मुद्रा को केवल अपने देश में ही स्वीकार किया जा सकता है। धातु मुद्रा शीघ्र नष्ट नहीं होती है, जबकि पत्र मुद्रा शीघ्र नष्ट हो जाती है।
विभिन्न आधारों पर हमने मुद्रा के वर्गीकरण को देखा। अब हम जानेंगे कि वास्तव में एक मुद्रा पदार्थ के यानी कि एक अच्छे मुद्रा पदार्थ के गुण कौन-कौन से होते हैं। तो इसका सबसे पहला गुण होता है कि सामान्य स्वीकृति। सरकार के द्वारा इस पर मान्यता इनको प्राप्त की जाए, इस तरह की मान्यता इन पर रहे कि सभी लोग उसको स्वेच्छा से स्वीकार करें, किसी भी प्रकार की कोई अनिश्चितता की संभावना ना हो। यानी सरकार कम से कम लोगों में विश्वास स्थापित करे कि वो जो मुद्रा है वो सर्वमान्य है। दूसरा, लेन देन और भुगतान में सरलता हो, आसानी से लेन देन किया जा सके, आसानी से भुगतान किया जा सके, समझने, सोचने, कैलकुलेशन करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो। वैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि इसकी एक विशेषता ये होनी चाहिए कि टिकाऊपन हो, यानी जल्दी से फट मत जाए, जल्दी से खराब मत हो जाए, तो ये विशेषता होनी चाहिए। ज़्यादातर हम देखते हैं कि पहले जो स्वर्ण मुद्राएं होती थी जैसे वो टिकाऊ होती थी, लेकिन अब वैसी स्थिति नहीं है कि स्वर्ण मुद्राओं का प्रयोग किया जाए, लेकिन कागज के रूप में भी जिन मुद्राओं को बनाया जाए, पत्र मुद्रा के रूप में भी जिन मुद्राओं को बनाया जाए, कम से कम उसमें भी टिकाऊपन होना चाहिए।
साथ में वहनीयता की हम बात करते हैं, आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर हम उसको ले जा सकें, क्योंकि वस्तु विनिमय में यही कठिनाई थी, इसी कारण वस्तु विनिमय को समाप्त किया गया। तो कम से कम इस तरह की मुद्रा का प्रचलन हो, इस तरह की मुद्रा होनी चाहिए जिसको हम आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकें। तीसरी इसकी विशेषता इसमें होनी चाहिए कि परिचायकता आसानी से पहचाना जा सके। जैसे भारत में जो नोट बनती है उसमें बहुत ही स्पष्ट रूप से लिखा रहता है बीस की नोट है या दस की है या पाँच रुपए की नोट है, पचास की है, पाँच सौ की है, दो हज़ार की है। सभी तरह के नोटों को एक सामान्य रूप से सोचने समझने वाला बच्चा भी बहुत आसानी से पहचान जाता है कि वो कितने रुपए की नोट है। और विभिन्न भाषाओं का प्रयोग भी, जो प्रचलित भाषा है उसका प्रयोग भी नोट के अंतर्गत किया जाता है, ये बताने के लिए कि वो कितने रुपए की नोट है। अगला जो हम यहाँ पर देखते हैं वो ये इसके अंदर विशेषता होनी चाहिए कि मूल्य में स्थायित्व तो होना चाहिए। जिसे हम देखते हैं कि मूल्य में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव, बहुत ज़्यादा ज़्यादा कम ज़्यादा मुद्रा स्फीति और बार बार मुद्रा संकुचन, इस तरह की समस्याएं बार बार उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। और ठीक इसी तरह यहाँ पर विभाज्यता होनी चाहिए। इसका एक गुण ऐसा भी होनी होना चाहिए कि बिना टुकड़ा किए इसको विभाजित किया जा सके। यही कारण है कि छोटे से छोटे मूल्य से लेकर बड़े मूल्य तक सभी प्रकार की पत्र मुद्राएं भारत में प्रचलित हैं। आइए अब देखते हैं मुद्रा का महत्व क्या है। जैसे कि हमने इस अध्याय के प्रारंभ में ही जाना कि वस्तु विनिमय की बहुत सारी कठिनाई और बहुत सारे दोषों के कारण वस्तु विनिमय की प्रक्रिया को समाप्त करते हुए मुद्रा विनिमय का जन्म हुआ, यानी कि मुद्रा के बदले में वस्तु प्राप्त करना इस प्रक्रिया का जन्म हुआ। अब अगर हम मुद्रा के महत्व की बात करें तो उसको हम अलग-अलग भागों में बांटकर अलग-अलग दृष्टिकोण से उसके महत्व को जान सकते हैं। जैसे सबसे पहला हम देखते हैं कि उत्पादन के क्षेत्र में मुद्रा का क्या महत्व है। उत्पादन के क्षेत्र की बात अगर हम करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कोई भी उत्पादक जब उत्पादन का कार्य प्रारंभ करता है तो वहाँ पर वो कई साधनों को एकत्र करता है, कई साधनों को संगठित करता है और उसके बाद फिर वो प्रोडक्शन यानी उत्पादन का कार्य प्रारंभ करता है। तो इन सब साधनों को एकत्र करने के लिए, संगठित करने के लिए कहीं ना कहीं उसको मुद्रा की आवश्यकता होती है। अब अगर हम बात करें कि कौन-कौन से साधन हैं जिनके लिए एक उत्पादक को मुद्रा की जरूरत पड़ेगी, तो इन साधनों के बारे में हम पहले भी कई बार जान चुके हैं। उत्पादन के जो पांच अति आवश्यक साधन हैं वो है भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस। लेकिन इनके अतिरिक्त बहुत सारे छोटे-मोटे अन्य भी अन्य साधन भी हैं जिनकी जरूरत उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में होती है। तो इस तो उत्पादन के इन साधनों को संगठित करने, एकत्र करने के लिए उत्पादक को मुद्रा की जरूरत पड़ती है और इस दृष्टिकोण से हम कह सकते हैं कि मुद्रा जो है वो उत्पादन का एक महत्वपूर्ण साधन है।
दूसरा, अगर हम बात करें उपभोग के क्षेत्र में, तो उपभोग के क्षेत्र में हम देखते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो स्वयं उत्पादक ही क्यों ना हो, चाहे वो स्वयं सेवा प्रदाता ही क्यों ना हो, कहीं ना कहीं उपभोक्ता का कार्य करता है। चाहे वो स्वयं अपने लिए कुछ यूज करे, खुद के लिए उपभोग करे, या अपने परिवार, मित्र या रिश्तेदारों के लिए कोई ना कोई सामान वो खरीदे, हर दशा में वो एक उपभोक्ता कहलाता है। और वो उपभोग का कार्य तभी संपन्न कर सकता है जब उसके पास धन यानी कि मुद्रा हो। वस्तु विनिमय के दोष को दूर करते हुए जब हमने वस्तु विनिमय के प्रक्रिया को ही समाप्त कर दिया और जब मुद्रा विनिमय का जन्म हुआ, तो इसके अंतर्गत एक व्यक्ति जो है वो अपने उपभोग की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए मुद्रा देगा और उसके बदले में वो वस्तु प्राप्त करेगा। यानी कि कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि मुद्रा के बिना अब उपभोग संभव नहीं है। तीसरे क्षेत्र की हम यहाँ पर बात करें तो हम देखते हैं विनिमय। जब हम वस्तु विनिमय करते थे तो वहां पर हम वस्तु के बदले वस्तु प्राप्त करते थे, या कहा जाए कि कम आवश्यक वस्तु के बदले अधिक आवश्यक वस्तु प्राप्त कर लेते थे। लेकिन जब हम मुद्रा विनिमय में प्रवेश कर चुके हैं तो यहाँ पर हमको केवल मुद्रा ही एक ऐसा साधन प्राप्त होती है जिसके बदले में हम वस्तु को प्राप्त करते हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मुद्रा ही विनिमय का एक महत्वपूर्ण साधन है। चौथा हम इसका महत्व देखते हैं वितरण के क्षेत्र में। जब हमने उत्पादन की बात कही तो हमने देखा कि पांच जो उत्पादन के महत्वपूर्ण साधन है, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस। तो किस तरह से इसमें कुल आय का वितरण होता है, यहाँ पर हम देखते हैं कि जो भूमिपति होता है उसको लगान दिया जाता है, जो पूंजीपति होता है उसको ब्याज दिया जाता है, जो श्रमिक होता है उसको मजदूरी दी जाती है, संगठनकर्ता को वेतन दिया जाता है, और फिर जाहिर सी बात है कि साहसी जो है उसको कुछ ना कुछ लाभ मिलेगा तभी वो उत्पादन का कार्य करेगा। तो ये जो लगान, श्रम, श्रमिकों का मजदूरी, संगठनकर्ता का वेतन, पूंजीपति का ब्याज, इस तरह से जो प्रतिफल प्रदान किए जाते हैं, वास्तव में यही प्रतिफल आय का वितरण कहलाते हैं। और इनको प्रतिफल यानी कि वितरण तभी हो पाएगा जब उद्योगपति जो है, साहसी जो है, उसके पास मुद्रा होगी। तो वितरण का भी एक महत्वपूर्ण साधन मुद्रा बनती है। इसी तरह हम बात करते हैं राजस्व के क्षेत्र की, तो राजस्व में भी मुद्रा का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। राजस्व के अंतर्गत हम बात करते हैं सार्वजनिक स्रोतों की, सार्वजनिक कोष की, जहां पर धन आता है और जहां से धन व्यय होता है। तो सरकार को कर और शुल्क के माध्यम से जो आय प्राप्त होती है वो वास्तव में मुद्रा के रूप में प्राप्त होती है।
उसके बाद इस आय का सरकार जब व्यय करती है अलग-अलग क्षेत्रों में, कभी शिक्षा के क्षेत्र में, कभी परिवहन के क्षेत्र में, कभी स्वास्थ्य के क्षेत्र में, तो इन सभी क्षेत्रों में अलग-अलग जो व्यय किया जाता है वो मुद्रा के रूप में भी में ही होता है। तो राजस्व में मुद्रा के एक महत्वपूर्ण स्थान को नकारा नहीं जा सकता। अब ये तो अलग-अलग क्षेत्रों के हिसाब से हमने देखे मुद्रा के महत्व। जिस प्रकार मुद्रा का एक पूरे अर्थशास्त्र में, पूरी आर्थिक प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण स्थान है, उसी प्रकार इसके अपने आप में कुछ दोष भी हैं। तो आइए देखते हैं मुद्रा के दोष कौन-कौन से हैं। तो हमने देखा कि मुद्रा के बहुत से महत्व हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, चाहे वो उपभोग हो, उत्पादन हो, वितरण हो, विनिमय हो या राजस्व हो, सभी क्षेत्रों में मुद्रा अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। लेकिन इसके कुछ दोष भी हैं। मुद्रा के दोष को अगर हम जानें तो उनको हम कई भागों में वर्गीकृत करके अलग-अलग करके उसका अध्ययन कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि मुद्रा का, का जो दोष है उसको हम आर्थिक दोष के रूप में अगर देखें कि मुद्रा के आर्थिक दोष कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला यहाँ पर आता है व्यापार चक्र। व्यापार चक्र के अंतर्गत मुद्रा एक ऐसी वस्तु के रूप में प्रयोग में लाई जाती है जिसमें फ्लक्चुएशन, जिसको फ्लक्चुएट किया जा सके। कई बार मुद्रा की जो वैल्यू होती है वो बढ़ जाती है, कई बार मुद्रा की जो वैल्यू होती है वो घट जाती है। तो एक तो इसका सबसे महत्वपूर्ण इसके वैल्यू में, इसके मूल्य में, इसके कीमत में होने वाली कमी वृद्धि है जो कि व्यापार चक्र के कारण होती है। दूसरा इसका एक महत्वपूर्ण दोष है कि पूंजीवादी प्रणाली को जन्म देती है। अब मुद्रा यानी कि पैसा, इसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको संग्रह करके रखने की कोशिश करते हैं, यानी कि मुद्रा को जमा करके, पैसे को जमा करके बचा के रखना और एक सीधे साधारण शब्दों में कहा जाए तो अमीर बनने की जो प्रवृत्ति है वो कहीं ना कहीं पूंजीवादी प्रणाली को जन्म देती है। तो अपने आप में ये मुद्रा का काफ़ी बड़ा दोष कहा जा सकता है। वैसे ही अगला दोष अगर हम देखें तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि मुद्रा में क्रय शक्ति जो होती है वो परिवर्तित हो, होती रहती है और कई बार ऐसी परिस्थितियाँ आती है जब मुद्रा स्फीति के कारण मुद्रा की जो क्रय शक्ति होती है वो बिल्कुल समाप्त हो जाती है, उसमें क्रय शक्ति का अभाव हो जाता है। वैसे इसका एक महत्वपूर्ण दोष ये भी है कि मुद्रा ही अति पूंजीकरण और अति उत्पादन को कई बार जन्म देती है। उत्पादक जो होते हैं, उद्योगपति जो होते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्पादन करते हैं अपनी वस्तुओं का। कई बार वो इतनी ज़्यादा उत्पादन कर देते हैं वस्तुओं की कि वस्तुओं की पूर्ति बहुत ज़्यादा हो जाती है बाजार में और ऐसी कंडीशन में वस्तुओं की जो कीमत होती है वो बुरी तरीके से गिर जाती है। तो ये भी एक मुद्रा का दोष कहा जा सकता है।
मुद्रा के इन्हीं दोषों को एक दूसरे आधार पर देखें तो हम कह सकते हैं कि मुद्रा के कुछ सामाजिक दोष भी होते हैं। जैसे सामाजिक दोषों के अंतर्गत हम सबसे पहले देखें तो शोषण की बात आती है। उद्योगपति जो होते हैं, पूंजीपति जो होते हैं, एक उत्पादक वर्ग जो होता है, वो कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा मुद्रा अर्जित करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा धन जमा कर ले ऐसी प्रवृत्ति को रखता है और यही एक कारण बनता है जिसके आधार पर वो श्रमिकों का शोषण करता है। जो गरीब श्रमिक जो संगठन करता उसके अंदर नियोजित होते हैं, जिनसे वो काम लेता है, उनको उनका वास्तविक हिस्सा जो मिलना चाहिए वो नहीं दे पाता और यहाँ पर शोषण की प्रवृत्ति जो है वो जन्म लेती है। अब इन्हीं सामाजिक दोषों के अंतर्गत हम देखते हैं कि शत्रुता और ईर्ष्या का जो भाव होता है वो भी कहीं ना कहीं मुद्रा के कारण ही समाज में पैदा होता है। आप अपने आसपास मोहल्लों में, कॉलोनियों में देखते होंगे कि कई बार हमारे जो पड़ोसी होते हैं या हम खुद भी उस स्तर पर अपने आप अपना मूल्यांकन करें तो हम देखते हैं कि आपस में जो ईर्ष्या होती है, आपस में जो एक दूसरे से जो क्रोध होता है, आपस में भय होता है, वो ये रहता है कि उस व्यक्ति के पास आपसे ज़्यादा अच्छा मकान है, उस अगले व्यक्ति के पास आपसे ज़्यादा अच्छी कार है। तो कहीं ना कहीं ये जो मुद्रा है, धन है, संपत्ति है, वो आपस में ईर्ष्या दोष का कारण बन जाती है। ठीक इसी तरह हम सामाजिक प्रतिष्ठा का एक आधार मान लेना मुद्रा को, ये भी इसका एक महत्वपूर्ण सामाजिक दोष है कि जिस व्यक्ति के पास पैसा है, जिस व्यक्ति के पास धन है, ऐसा मान लिया जाता है कि समाज में उसकी काफ़ी प्रतिष्ठा है, उसको हम प्रतिष्ठित व्यक्ति मानते हैं। फिर ऐसी कंडीशन में हम ये नहीं देखते कि उसके पास धन कहाँ से आ रहा है। तो कहीं ना कहीं केवल धन के आधार पर किसी व्यक्ति को समाज में एक प्रतिष्ठित स्थान दे देना या धन न होने पर किसी व्यक्ति को समाज में एक प्रतिष्ठित एक अच्छा स्थान प्राप्त न होना, ये भी मुद्रा का एक महत्वपूर्ण दोष है। अब ऐसे ही दोषों की जब हम बात करते हैं तो एक आता है नैतिक दोष। कहीं ना कहीं जब हम नैतिक दोष की बात करते हैं तो मुद्रा ही एक ऐसी चीज़ बनती है जो सामाजिक दुष्प्रवृत्तियों को जन्म देती है। जल्दी से जल्दी अमीर बनने के चाह में, बिना काम किए अमीर बनने की चाहत में लोग चोरी, डकैती, हिंसा इस तरह की चीज़ों को अपना लेते हैं, जो कि कहीं ना कहीं आ, समाज के लिए भी बहुत घातक है। ठीक इसी तरह सामाजिक दोष की, नैतिक दोषों की हम अगर हम बात करें तो नैतिक मूल्यों का ह्रास होता है मुद्रा की प्रवृत्ति के कारण। जब बहुत ज़्यादा हम धन कमाने की सोचते हैं तो कहीं ना कहीं जो एक सही स्रोत है हमारा धन का, उससे हम भटक जाते हैं। हम रिश्वतखोरी देखते हैं, बार बार हम देखते हैं कि लोग कमीशन कमीशन खोरी करते हैं, कमीशन लेते हैं अनाप शनाप या रिश्वत लिए बिना कोई काम नहीं करते। तो कहीं ना कहीं एक प्रकार का लालच ही तो है और ये लालच जो है वो केवल मुद्रा का संग्रह करने के कारण ही उत्पन्न होता है। तो यहाँ से जब इस तरह की प्रवृत्तियाँ लोगों के अंदर जन्म लेती हैं, कमीशन खोरी की या फिर रिश्वत की, तो ये जो प्रवृत्तियाँ होती हैं ये लोगों के जो नैतिक मूल्य हैं उनका पतन कर देती हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से अलग-अलग भागों में बांटकर हम मुद्रा के जो दोष हैं उनको जान सकते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि मुद्रा की पूर्ति क्या है, सप्लाई ऑफ मनी किसे कहते हैं। यहाँ पर जब हम पूर्ति की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि एक देश की मुद्रा की जो पूर्ति होती है उसका अभिप्राय हम कुछ बिंदुओं के आधार पर दे सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे कह सकते हैं कि चलन की कुल मुद्रा का स्टॉक, जो मुद्रा प्रचलित है देश में उसका स्टॉक कितना है। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि इसमें उस मुद्रा को ही शामिल किया जाता है जो कि जनता द्वारा व्यय योग्य रूप में रखी गई हुई, यानी जनता ने जिसको संग्रह करके व्यय करने के लिए रखा हुआ है। तीसरा हम देखते हैं कि केंद्र सरकार के पास रखे गए नगद कोष, केंद्रीय बैंक व व्यापारिक बैंक के पास रखे गए नगद कोष मुद्रा आपूर्ति के अंग नहीं माने जाते। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कि एक देश में मुद्रा आपूर्ति के अंतर्गत जब हम घटकों की बात करते हैं कि एक देश के लिए मुद्रा आपूर्ति क्या है, तो यहाँ पर दो तरह के घटकों के अंतर्गत हम इसका अध्ययन करते हैं। कौन-कौन से दो घटक? एक तो चलन मुद्रा और दूसरा है जमाएं जो जमा की गई हैं। चलन मुद्रा यानी कि सिक्के और कागजी नोट जो वर्तमान में चलन में है, और जमाओं की अगर हम बात करते हैं तो चेक या हुंडी, जैसे कि हमने देखा चेक, हुंडिया या विनिमय विपत्र जिनमें राशियां हैं और आवश्यकता पड़ने पर उनको भुना सकते हैं, निकाल सकते हैं। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कि भारत में मुद्रा की माप क्या है, किन किन मापों के आधार पर हमें पता लगाते हैं कि मुद्रा क्या है, कैसे इसकी कैलकुलेशन की जाए। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आती है मुद्रा पूर्ति पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा द्वितीय कार्यदल की सिफारिश के आधार पर भारतीय रिजर्व बैंक जो है उसने मुद्रा की चार मापें स्वीकार की हैं। कौन कौन से चार मापें? तो पहली है एम वन माप, M one measurement. M one measurement में किन किन मुद्राओं को शामिल किया गया है, आइए देखते हैं। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि इसमें सबसे पहले M one equal to C plus D D plus O D को शामिल किया गया है। यहाँ पर हम सी यानी कि जनता द्वारा रखी गई चलन और सिक्कों की जो कागजी नोट है उनकी और सिक्कों की जो मात्रा होती है वो, दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं डी डी यानी कि व्यापारिक बैंकों के पास रखी गई जनता की जमाएं, जिन्हें जनता के द्वारा कभी भी आ, मांगा जा सकता है, निकाला जा सकता है, हस्तांतरित किया जा सकता है। और तीसरा यहाँ पर हम देखते हैं ओडी यानी कि अन्य जमाएं। अब अन्य जमाएं मतलब इसके अंदर कौन-कौन सी जमाएं शामिल होंगी, कौन-कौन सी जमा की गई धनराशियां शामिल होंगी। तो इसके अंतर्गत हम यहाँ पर देखते हैं कि पहला, भारतीय रिजर्व बैंक के पास सार्वजनिक वित्तीय संस्थाओं जैसे आईडीबीआई की जो जमा राशियां हैं वो इसके अंतर्गत आएंगी। दूसरा हम देखते हैं यहाँ पर कि भारतीय रिजर्व बैंक के पास विदेशी केंद्रीय बैंक एवं विदेशी सरकारों की जो मांग जमाएं हैं वो सभी राशियां इसके अंतर्गत आएंगी। और तीसरा इसके अंतर्गत आएगा अंतर्राष्ट्रीय वित्त संस्थाओं जैसे कि आईएमएफ या विश्व बैंक की जो मांग जमाएं रखी गई हैं उसका सारा योग इसके अंतर्गत आएगा। कब? जबकि हम बात करते हैं एम वन मेजरमेंट की। अब दूसरी जो माप है जिसे हम कहते हैं यहाँ पर M two measurement, M two माप। एम टू माप में बहुत सीधा सा फॉर्मूला है कि एम टू माप जो है वो एम वन की तुलना में थोड़ा सा वृहद हो जाती है, थोड़ी सी बढ़ जाती है। इसके जो तत्व होते हैं वो पूरे के पूरे एम वन के ही होते हैं। जैसे कि हमने एम वन में यहाँ पर देखा कि इसमें C plus D D plus O D शामिल होती है, लेकिन साथ में इसमें एक बिंदु जो और जुड़ जाता है वो यहाँ पर कहलाता है डाकघर में जनता की बचत। तो एम वन हमने जो कैलकुलेट किया, अगर हम उसमें ऐड कर दे डाकघर में जनता के द्वारा जो बचत जमा की गई राशियां होती हैं, तो ये दोनों मिलकर हो जाती हैं एम टू माप। अब तीसरी माप की जब हम बात करते हैं जिसे हम कहते हैं एम थ्री माप, एम थ्री मेजरमेंट, तो ये एम टू मेजरमेंट से एक स्टेप और आगे की, यानी थोड़ी सी और बृहद अवधारणा कही जा सकती है। और आइए देखते हैं इसमें कौन-कौन से तत्व शामिल होते हैं। तो यहाँ पर एम थ्री माप में एम वन की तुलना में अतिरिक्त व्यापारिक बैंकों के पास जो जनता के शुद्ध सावधि जमाएं होती हैं उसको भी अगर इसमें शामिल कर दिया जाए तो वो एम थ्री माप बन जाती है। एक सूत्र के आधार पर हम इसे कह सकते हैं M three equal to M one plus व्यापारिक बैंकों के पास शुद्ध सावधि जमाएं। इसी प्रकार हम देखते हैं एम फोर माप, एम फोर मेजरमेंट। अब ये जो एम फोर मेजरमेंट है ये एम थ्री मेजरमेंट से भी एक स्टेप आगे है, यानी कि एम थ्री तक को तो वो शामिल करता है अपने आप में, लेकिन कुछ तत्वों को और उसमें इंक्लूड करता है।
जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि M4 माप M3 माप की तुलना में M3 के सभी घटकों के अलावा डाकघर की बचत को शामिल करता है, लेकिन डाकघर की बचत को शामिल करते समय हमको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर राष्ट्रीय बचत पत्र के अंतर्गत जो जमाएँ हैं उसको हमको यहाँ ऐड नहीं करना है। तो कुल मिलाकर हम इसके लिए जब एक फॉर्मूला तैयार करते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि M4 माप बराबर M3 plus डाकघर की बचतें। अब अब तक हमने देखा कि माप कौन-कौन सी है और किस-किस आधार पर किन-किन तत्वों को शामिल करते हुए हम मुद्रा की माप कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें मुद्रा की मांग की, तो जिस तरह से हमने देखा कि मुद्रा की पूर्ति क्या है, एक आपूर्ति एक निश्चित समय में देश में उसका जो स्टॉक है, वैसे ही मुद्रा की मांग की अगर हम बात करें और साधारण शब्दों में हम कहें तो मुद्रा की वह मात्रा जो जनता के द्वारा मांगी गई, जो जनता को जिस, जिसकी आवश्यकता है, उसको हम सीधे सरल शब्दों में कह सकते हैं कि मुद्रा की मांग है। दूसरा, अगर हम मुद्रा की मांग को कुछ अन्य आधारों पर देखें या हम ये कहें कि कीन्स ने जिन आधारों को बताया है उसके आधार पर अगर हम मुद्रा के बारे में जानना चाहें तो हम इसको कुछ बिंदुवार अलग-अलग तत्वों के आधार पर इसका अध्ययन करेंगे। कीन्स का मानना है कि वास्तव में मुद्रा की जो मांग है वो तीन उद्देश्यों से की जाती है। कौन-कौन से तीन उद्देश्य? तो सबसे पहला उद्देश्य उन्होंने बताया है कि सौदा उद्देश्य, यानी कि सौदा करने के उद्देश्य से। जाहिर सी बात है, हम भी मुद्रा इसलिए अर्जन करते हैं, इसलिए हम धन कमाते हैं, इसलिए हम नौकरी करते हैं कि हमारे पास मुद्रा आए और उस मुद्रा का प्रयोग हम सौदों के लिए, यानी कि अपने आवश्यकता के, अपने ज़रूरत के जो सामान होते हैं उनको खरीदने के लिए करते हैं। दूसरी जो आवश्यकता होती है वो होती है दूरदर्शिता। अब हम अपनी आय का पूरा भाग तो खर्च नहीं करते, उसमें से कुछ भाग को हम बचा लेते हैं। तो क्यों बचा लेते हैं? ताकि, क्योंकि हमारी जो मानसिकता है वो दूरदर्शिता की, हम भविष्य देखते हैं अपना। हम ये देखते हैं कि आज के जो छोटी-छोटी बचतें हैं वो एक बड़ी धनराशि बन जाएगी और भविष्य में अगर हमको कोई आकस्मिकता आ जाए, कोई इमरजेंसी आ जाए, कोई ज़रूरत पड़ जाए, तो ये जो हमारी छोटी-छोटी बचतें हैं वो हमको काम आएंगी। तो दूरदर्शिता के लिए भी व्यक्ति जो है वो मुद्रा का अर्जन करता है, मुद्रा का वो संचय करता है। तीसरा इसके अंतर्गत आता है सट्टा, यानी कि ओपन जो मार्केट है, अंशों का जो बाजार है, जो बॉन्ड्स जो है उन पर हम अपनी राशि लगाएं, इसलिए लगाएं ताकि ब्याज के रूप में एक अच्छा प्रतिफल हमको उसके बदले आउटपुट के रूप में वो हमको मिल सके।
अब हम बात करें एक बिंदु पर जिसे हम कहते हैं तरलता पाश। लिक्विडिटी ट्रैप एक ऐसी अवधारणा है जो ये चाहती है कि जो मुद्रा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड रूप में, यानी कि जैसे ही हमको कैश की ज़रूरत पड़े तुरंत हम उसको उठाएं और यूज़ करें, इस रूप में वो हम उसको अपने पास रख सकें। तो तरलता पाश को कुछ बिंदुओं के आधार पर हम इस प्रकार जान सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या दशा है, किन दशाओं में तरलता पाश की स्थिति उत्पन्न होती है। तो सबसे पहली दशा ये है कि सट्टे के लिए मुद्रा की मांग पूर्णतः लोचदार होती है। जब हम अपनी धनराशि को शेयर्स में, बॉन्ड्स में कहीं विनियोजित करते हैं तो पूर्णतः लोचदार होती है, कहीं कोई फिक्स नहीं रहता है। हम जल्दी से एक जगह से निकाल कर उसको दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह लगाते रहते हैं। दूसरी इसकी एक स्थिति ऐसी होती है जब यह पूर्ण तरल, यह पूर्ण तरलता पसंदगी की दशा है। जैसे कि हमने देखा कि जितना से ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड हो सके, यानी जितना से ज़्यादा वो कैश के रूप में हो सके, इस अवस्था में वो पाई जाती है। और तीसरा इसके बारे में ये जान लेना जरूरी है कि इस शब्दावली का प्रयोग किसने किया। तरलता पाश, लिक्विडिटी ट्रैप का प्रयोग जो है वो सबसे पहले प्रोफेसर जे एम कीन्स के द्वारा किया गया। साथ में तरलता पाश के बारे में एक बात ये जान लेना भी जरूरी है कि ये जो अवधारणा है, इस दशा में व्यक्ति अपने धन को बैंक आदि में विनियोग करने की अपेक्षा अपने पास रखता है। सबसे लिक्विड कैश वो है जो आपके पास है, आपके हाथ में, आपके पर्स में, आपकी तिजोरी में है। क्योंकि बैंक में जो है, हालांकि वो लिक्विड में है, लेकिन आप जाएंगे बैंक से निकालेंगे। गोल्ड है तो आपको उसको कैश कराना पड़ेगा। लैंड अगर आपने कहीं इन्वेस्ट करके रखा है लैंड पे, तो उसको जब आप सेल करेंगे तब वो आपके पास लिक्विड एसेट्स, वो कैश आएगा। लेकिन सबसे लिक्विड कैश तो वो है जो आपके पास, आपके हाथ में है। कई बार ऐसी दशाएं उत्पन्न हो जाती हैं कि लोग बाजार की दशाओं से, बाजार का जो गिरता हुआ स्तर होता है उसको देखकर अपने पैसों को अन्य बॉन्ड्स या शेयर्स में विनियोजित नहीं करना चाहते और कैश के रूप में उसको अपने पास रखते हैं। साथ में इस दशा में हम ये भी देखते हैं कि न्यूनतम ब्याज पर हानि की आशंका भी एक ऐसी दशा बनती है जब लोग बॉन्ड्स में पैसे नहीं लगाकर अपने पास उसको संचय करके रखने की प्रवृत्ति रखते हैं। तरलता पाश के बारे में हम ये कह सकते हैं कि इसका एक विकल्प ये भी हो सकता है कि यहाँ पर अतिरिक्त नकदी को निष्क्रिय परिसंपत्ति के रूप में भी रखा जा सकता है। तो इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार वस्तु विनिमय के दोष को दूर करते हुए, उसकी कठिनाइयों को देखते हुए हमने उसकी प्रक्रिया को समाप्त किया और वस्तु विनिमय के स्थान पर मुद्रा विनिमय का जन्म हुआ। मुद्रा क्या है, किस प्रकार कार्य करती है, किन किन क्षेत्रों में उसके महत्व है, इसके बारे में भी हमने जाना।
अब हमारा अगला स्टेप होगा कि मुद्रा जो है वो आती कहाँ से है, किस प्रकार सुरक्षित रूप से उसका संचय होता है, किस प्रकार से ऋण के रूप में हम वापस उसको प्राप्त कर लेते हैं। तो इन सब बातों को जानने के लिए हम अपने आगे के अध्याय देखेंगे व्यापारिक बैंक और बैंकों का महत्व, उनके कार्य और उनकी प्रक्रिया के बारे में।